नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, bihar के आगामी प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रत्येक दिन 10 टॉपिक current affairs का लाते हैं, उससे 10 क्वेश्चंस तैयार करते हैं। ठीक है, तो आज लेक्चर नंबर 43 तक पहुंच चुके हैं। इससे पहले का लेक्चर यदि आपने नहीं देखा है तो जाकर के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वहां से सारा चीज नोट कीजिए। एक क्वेश्चन जो प्रत्येक दिन हम लोग सबसे पहले किया करते हैं वह क्वेश्चन देखिए, bihar की भूमि पर पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, यानी कि कांग्रेस का अधिवेशन bihar में पहली बार कब हुआ था, ये आपसे पूछा जा रहा है। चार विकल्प में से कोई एक सही होगा, जो भी सही होगा। आज जो लोग भी लेक्चर में जुड़ेंगे सबसे पहले इस प्रश्न का सही जवाब दे करके आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है, उसके बाद लेक्चर पे आ जाएंगे। ठीक है, पहला काम यही करना है। अब जैसे यहाँ पर पहला प्रश्न दिख रहा है, मैं तो बताऊंगा ही, उसकी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले यदि आप लोग यहाँ पर जैसे हम बात कर रहे हैं, आप पहले प्रश्न पढ़ लिए हैं, आपको दिख रहा है कि क्या जवाब है, सही जवाब आप एक का ए लिख करके कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दूसरे पर जब जाएंगे दो का ये लिख के कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ताकि आप हमारे साथ क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए। चलिए ठीक है, यहां से शुरुआत करते हैं। पहले टॉपिक, तीसवीं राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में bihar की मारिया अभिनवी भारती ने कौन सा पदक हासिल किया है? स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है। और दूसरी बात जो है bihar से रिलेटेड है, और तीसरी बात वुमेन से रिलेटेड है। अगेन इसको फोर स्टार बना के रखिए, स्पोर्ट्स से bpsc में क्वेश्चन पूछा जाता है, यहां से संभव है कि प्रश्न आ सकता है। देखिए मुंबई में यह आयोजित हुआ, लोकेशन आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको जवाब देना है कि यह जो चैंपियनशिप की बात की गई है ये कहां पर इसका आयोजन हुआ था, मुंबई में। यहां पर तीसवीं राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप लिखा हुआ है, तो ये चीज आप जानते ही हैं। bihar की ही मारिया अभिनवी भारती ने कौन सा पदक हासिल किया, तो इसमें जो इन्हें पदक आया है वह रजत पदक आया है, ठीक है, यानी कि सिल्वर मेडल आया है, ठीक है। अब यहां पर एक बात आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो मारिया हैं यह bihar में किस सर्विस में है, तो ये ध्यान रखना है आपको, अलग से एक पॉइंट ध्यान रखिएगा, अग्निशमन सेवा में ये अभी कार्यरत हैं, ठीक है, तो इतना बात ध्यान रखना है। चलिए आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हैं। दूसरे प्रश्न पर 5 फरवरी 2024 को bihar सरकार की लघु उद्यमी योजना का शुभारंभ किनके द्वारा किया गया? चर्चित व्यक्ति में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। bihar में आप देखेंगे तो लगातार आपको ये देखने को मिलेगा। bihar के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। तो नीतीश कुमार के द्वारा यहाँ पर मुख्यमंत्री उद्यमी योजना की शुरुआत की गई, जिसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है कब से? 1 जुलाई 2024।
एक जुलाई 2024 से शुरू हो चुकी है। इस योजना की शुरुआत जो है नीतीश कुमार जी ने वर्ष 2016 में ही की थी, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब हो गया नीतीश कुमार bihar के मुख्यमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे पर, निम्नलिखित में से कौन सा गांव bihar का पहला स्मार्ट गांव बनने जा रहा है? अगेन फोर स्टार लगाइए, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। स्मार्ट सिटी स्मार्ट विलेज की जो योजना रही है सरकार की, वो बहुत महत्वाकांक्षी योजना है, तो इसको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, तो देखिए bihar का पहला स्मार्ट विलेज जो है वह बांका जिले से होने वाला है, ठीक है। कहां से होने वाला है? डिस्ट्रिक्ट का नाम ध्यान रखिएगा, बांका, है ना। बांका bihar के एकदम दक्षिण में जाकर के ये पड़ता है। बांका जिला झारखंड से सीमा साझा करता है। वहीं पर बांका जिले में एक प्रखंड है, उसका नाम है रजौन। तो रजौन प्रखंड और उसमें एक गांव है जिसका नाम है बाबरचक, ठीक है। तो रजौर प्रखंड के बाबरचक गांव में बांका जिला डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत ये आएगा। ये bihar का पहला स्मार्ट विलेज होने वाला है। अब इसमें क्या-क्या प्रावधान है इसको समझ लीजिए। इस गांव में क्या है कि तकरीबन 200 फैमिली जो है इनको मकान बना करके दिए जा रहे हैं, पक्का मकान कह सकते हैं। दूसरी बात, यह गांव जो है ये 11 एकड़ सरकारी जमीन पर बनाया जा रहा है, तो पूरी तरह से अलग से डिजाइन ही किया जा रहा है। तस्वीर भी शायद इसमें है तो मैं एक बार दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये देखिए किस तरह से पूरी तरह से 11 एकड़ में बसाया गया है, अलग से पक्का मकान हर जगह तैयार किया गया है, पूरी प्लानिंग के साथ रोड है, गेट बना हुआ है, मंदिर है, हर चीज, हॉस्पिटल तैयार किए गए हैं, तो पूरी व्यवस्थित ढंग से हर चीज तैयार किया गया है। सरकार की महत्वाकांक्षी योजना ये है, ठीक है। हाल ही में सीएम नीतीश कुमार ने पटना में अमर शहीद जुब्बा सहनी की प्रतिमा का अनावरण किया है। bihar के किस जिले में जुब्बा सहनी का जन्म हुआ था, ये बात आपको ध्यान में रखना है और ये इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसको लेकर के काफी चर्चा पिछले दिनों bihar में चला है। देखिए जुब्बा सहनी का जन्म अगर देखेंगे तो इनका जन्म 1906 में हुआ है। स्वतंत्रता सेनानी रहे और मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है, थाना, उसका नाम है मीनापुर, ठीक है। तो मीनापुर थाना के अंतर्गत जो है मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट यहाँ लिखा हुआ, जिला ही पूछा गया था तो जवाब यहाँ पर आ गया आपको। तो मुजफ्फरपुर जिले में मीनापुर थाना के अंतर्गत जो चौनपुर बस्ती है, बहुत लोग वहां पर रहते होंगे, बहुत जगह आपको चैनपुर भी दिखा लिखा हुआ दिखेगा, चैनपुर, तो इसको नोट कर लीजिए। हो सकता है थोड़ा सा फैक्ट ज्यादा पूछना चाहे तो आपसे ये सब पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जो है इनका जन्म एक बेहद गरीब परिवार में हुआ था और मल्लाह परिवार में, है ना, मल्लाह अगर जाति के आधार पर देखेंगे तो इस परिवार में हुआ था। वे शुरू से ही राष्ट्रभक्ति से काफी ओतप्रोत माने जाते थे। 11 मार्च 1944 को इनको फांसी दिया गया। कब दिया गया? 11 मार्च 1944 को। और इनको फांसी जो दिया गया था वह भागलपुर के जेल में, भागलपुर में जो सेंट्रल जेल है ना, वहीं पर ये फांसी दिया गया था। तो इतनी बातें फैक्ट याद रखिएगा। अगेन बता दूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आ सकता है, तो इसलिए मैंने सारे फैक्ट आपको विस्तार से बता दिए। अंतरिम बजट में bihar को रेलवे विस्तारीकरण के लिए कितनी राशि का आवंटन किया गया? ध्यान दीजिएगा, ये केंद्रीय बजट 2024-25 की चर्चा नहीं है। लोकसभा चुनाव जब होने वाला होता है उससे ठीक पहले दो तीन महीने के लिए सरकार अपना कामकाज चलाने के लिए बजट जारी करती है, उसको अंतरिम बजट कहा जाता है। ये पूर्ण बजट नहीं होता है, समझ में आ गया? तो ध्यान रखना है, ये नहीं सोच लेना है कि ये जो उनसठ हजार करोड़ रुपया दिया गया था bihar को, अभी केंद्रीय बजट 2024-25 में दिया गया था, ये चर्चा यहाँ पर नहीं है। तो शब्द के अनुसार प्रश्न को थोड़ा ध्यान से। अब चलते हैं यहाँ पर देखिए, वित्तीय वर्ष 2024-25। अब जहां पर मैं बोल रहा हूं वित्तीय वर्ष, फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा हूं, यहां पर आपको केंद्रीय बजट 2024-25 दिमाग में नहीं लाना है, सुनना नहीं है। मैं जो बोला हूं ध्यान से, वित्त वर्ष में बोल रहा हूं, तो वित्त वर्ष यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2024-25 की बात कर रहा हूं। इसके अंतिम बजट की जब बात करेंगे तो bihar को रेलवे के लिए तकरीबन देखेंगे तो दस हजार बत्तीस करोड़ रुपया जो है वह दिया गया, ठीक है। इतने राशि का आवंटन किया गया, कोई विकल्प इसमें से नहीं है, तो इनमें से कोई के साथ आप चले जाइएगा, ठीक है। यह रेलवे के लिए आज तक bihar में देखेंगे तो रिकॉर्ड स्तर का आवंटन किया गया। इससे पहले पूर्व सरकार में औसतन 1132 करोड़ रुपये जो है आवंटन किए जाते थे, कहा 1132 करोड़, और इस बार जो है सोच सकते हैं दस हजार, तो ये बहुत ज्यादा है अपने आप में। रेलवे के आधुनिकीकरण पर काम होगा, जो लाइन है उसके दोहरीकरण के लिए, और जो इलेक्ट्रिसिटी वाला लाइन करना है कि बिजली का के हिसाब से रेलवे चले, क्योंकि bihar में बहुत जगह कोयला के इंजन चलाए जाते हैं, इन सबसे bihar को अब निजात मिलने वाला है। इस बार जो है bihar को औसत से नौ गुना ज्यादा राशि मिली है, क्योंकि मैंने क्या कहा, लगभग जो है वह ग्यारह सौ करोड़ के आसपास जो है वह मिलता रहा है bihar को, एवरेज की बात मैं कर रहा हूं। और इस बार देखिए दस हजार करोड़, तो ये नौ दस गुना ज्यादा हो गया है bihar को मिला है। तो bihar में रेलवे में देखेंगे आमूलचूक परिवर्तन अगले दो तीन साल में आपको देखने को मिलेगा। इस बजट में पूर्व मध्य रेल के लिए दस हजार सात सौ चौवन करोड़ राशि की आवंटित किया गया है। मामला समझ में आ गया, इनमें से कोई नहीं ये आंकड़ा है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में bihar पांच पदक जीतकर कौन से स्थान पर रहा था? स्पोर्ट्स से है और bihar की बातें की गई है, अगेन इंपॉर्टेंट, थ्री स्टार लगा लीजिए, थ्री फोर फाइव स्टार ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इससे ज्यादा की जैसे ही बात करूं तो आप थोड़ा सा चौकन्ना होकर के उसको देखिए। देखिए bihar ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में एक गोल्ड मेडल जीता, तो यहां पर हम सबसे पहले लिख देते हैं कि गोल्ड भैया कितना आ गया, तो एक आ गया यहां पर, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे इस प्रतियोगिता में 21वें स्थान पर रहा bihar, है ना। और bihar ने कुल कितने पदक जीते, तो कुल पदक एक गोल्ड के साथ कुल पदक की अगर संख्या में बताऊं तो पांच है, कुल की संख्या में बता रहा हूं, ठीक है।
तो इसमें 21वें स्थान पर bihar का ये नंबर रहा था। अब ये यहाँ पर पूछा जा सकता है कि इसका आयोजन कहाँ किया गया, तो इसका आयोजन जो है वह तमिलनाडु में हुआ था 19 से 31 जनवरी तक, ठीक है। इसमें महाराष्ट्र और तमिलनाडु, हरियाणा जो है ये शीर्ष तीन स्थान पर बना रहा। महाराष्ट्र, तमिलनाडु और हरियाणा ये वन टू थ्री पर रहा, ये ध्यान रखना है। bihar का इक्कीसवां नंबर रहा, तो वह सी विकल्प के साथ आपको जाना है। चलिए यहाँ पर आते हैं सातवें प्रश्न पर। bihar के किस जिले में खादी मेला सह उद्यमी बाजार 2024 का आयोजन किया गया है? डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछा गया है, ध्यान दीजिए खादी की बात किया गया है। खादी को लेकर के ना bihar कुछ ज्यादा ही इमोशनल होता है, तो इसको फोर स्टार लगाइए। और मेला यानी कि पर्यटन वगैरह की बात हुई और खादी है तो ये उद्यम वाला भी बात हो गया, तो व्यवसाय से संबंधित चीजें जाएगा। यानी कि bihar में जो रोजगार की स्थिति है उसको बेहतर करने के लिए, bihar में व्यापार की स्थिति को बेहतर करने के लिए, उद्योग को बढ़ावा देने के लिए ये सब काम किए जा रहे हैं। तो भागलपुर रेशम भवन में 10 दिन तक चलने वाले खादी मेला सह उद्यमी बाजार का उद्घाटन जो है भागलपुर के जो डीएम है डॉक्टर नवल किशोर चौधरी और उद्योग विभाग के प्रभारी हैं महाप्रबंधक खुशबू कुमार ने संयुक्त रूप से किया था। इसमें क्या किया गया था, विभिन्न स्टॉल लगाए गए थे। यहाँ पर खाद्य किस तरह से निर्मित हो रहे हैं, वस्त्र, खाद्य जैसे वस्त्र निर्माण होता है, हैंडीक्राफ्ट की बात करते हैं, हैंडलूम की बात करते हैं। आपने भागलपुर में बुनकर वगैरह बहुत हैं, तो बुनकर को लेकर के मंजूषा कला के विषय में आपने सोचा सुना होगा। और समय के साथ ये कोशिश की जा रही है कि उद्यमिता में महिलाओं की संख्या बढ़े, तो घरेलू उत्पाद महिलाएं ज्यादा बना रही हैं, तैयार कर रही हैं, तो इन सब चीजों को प्रदर्शनी में वहां पर लगाया गया था। तो ये आपको ध्यान में रखना है। जवाब मैंने क्या कहा, भागलपुर को लेकर के। भागलपुर को जो है वह सिल्क सिटी भी bihar का कहा जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ट्रैफिक ऑडिट करने वाला पहला राज्य बना है? अगेन मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये, और ये मैं पहले ही बता दूं कि इसको थ्री स्टार दीजिए, और चूंकि ये bihar से संबंधित है, जवाब bihar है, इसीलिए इसके पूछे जाने की संभावना जो है वह प्रबल है। देखिए, bihar ट्रैफिक ऑडिट करना कराने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। पटना समेत पांच शहरों में इससे यातायात सुधारने की बात की जा रही है। पटना के साथ अन्य पांच, यानी कि टोटल जो है पांच शहर ऐसे हैं जहां पर इस तरह की ट्रैफिक ऑडिट की बात की गई है। आप मुझे बताइए, पटना के अलावा इसमें गया भी एक शहर है, मुजफ्फरपुर भी एक शहर है, भागलपुर भी एक शहर है, bihar शरीफ भी एक शहर है। ये पांच ऐसे हैं जहां पर वैज्ञानिक तरीके से क्या किया कराया गया है, ट्रैफिक का सर्वे कराया गया है और उस हिसाब से बंदोबस्त किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बी विकल्प के साथ आपको जाना है। चलिए नौवें प्रश्न पर चलते हैं। तीन फरवरी 2024 को bihar कैबिनेट के विस्तार के बाद bihar के नए वित्त मंत्री कौन बने हैं? ठीक है, इसको लेकर के चर्चा यहाँ पर चार नाम में से हमें करना है। जैसा कि आप जानते हैं कि bihar में जब एनडीए की दोबारा सरकार अभी आई है, नीतीश चचा इधर आ गए हैं एनडीए के तरफ, उसके बाद मुख्यमंत्री तो वही हैं, ठीक है, लेकिन अब bihar में अभी दो डिप्टी सीएम हैं। तो सम्राट चौधरी जो व्यक्ति हैं, वह भी एक डिप्टी सीएम है और इनके पास तकरीबन 9-10 विभाग है। तो उस 9-10 विभाग में एक विभाग जो इनके पास है वह वित्त का भी दिया गया है। डिप्टी सीएम के साथ वित्त विभाग भी इनको सौंपा गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। वाणिज्य कर विभाग भी इन्हीं के पास है। जो भी वित्त मंत्री होते हैं, मान के चलिए वाणिज्य कर वाला मंत्रालय भी उन्हीं के पास होता है। तो यहाँ पर जवाब क्या हो गया नौवें प्रश्न का? डी। आगे बढ़ जाते हैं। किस राज्य सरकार ने सरकारी विद्यालयों में छात्रों और शिक्षकों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के लिए ई शिक्षा कोष पोर्टल विकसित किया है? फोर स्टार लगाइए। ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं, चूंकि जवाब इसका bihar ही है, है ना। तो यहाँ आप समझ लीजिए अब इस बात को। bihar सरकार ने सरकारी स्कूलों में छात्रों और शिक्षकों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के लिए ई शिक्षा कोड पोर्टल विकसित किया है। यानी कि टीचर जो है सही समय पर स्कूल पहुंचते हैं कि नहीं, सही समय पर स्कूल से जाते हैं कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि लेट लेते फी चल रहा है। तो शिक्षा विभाग ने इस पोर्टल पर शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज कराने की भी व्यवस्था किया है। इस पोर्टल पर ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करने के लिए शिक्षकों को अपने मोबाइल फोन में ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर से, और गूगल प्ले स्टोर से जाकर के ऐप के माध्यम से जाकर के उपस्थिति दर्ज करानी पड़ेगी। देखिए अब इसका जो है मुख्यालय स्तर पर इसकी मॉनिटरिंग करने की व्यवस्था भी bihar सरकार के द्वारा किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये टॉपिक होने वाला है, शिक्षा विभाग से जुड़ा हुआ मसला है, इसको मत भूलिएगा। जब भी ये चीजें आए तो बाकी चीजें छोड़ के आपसे पूछा जा सकता है किस विभाग के अंतर्गत चीजें चल रही है, तो ये शिक्षा विभाग के अंतर्गत ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न भी हो गया। अब आखिरी प्रश्न जो मैंने दिया था पहले आपको, bihar की भूमि पर पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। चार विकल्प है, जो भी विकल्प आपको सही लगे उस विकल्प का चयन करके कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। बाकी अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को शेयर कीजिए, और जब तक प्रीलिम्स नहीं हो जाएगा प्रत्येक दिन हम लोग शाम के छह बजे दस टॉपिक current affairs का रिवीजन करने वाले हैं, तो पूरी मुस्तैदी के साथ कीजिए, क्योंकि देखिए अभी 43 लेक्चर हमने कर लिया, 10 टॉपिक के हिसाब से देखेंगे तो current affairs का 430 टॉपिक हम लोग तैयार कर चुके हैं। तो इस उम्मीद के साथ कि आपको पसंद आ रहा होगा, सारे प्रश्नों के जवाब दीजिए जो मैंने पूछा है। अपना बेहद ख्याल रखिए, कल फिर मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.